गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं Dr Anshu Kabra, senior consultant cardiologist, Narayana multi speciality hospital Jaipur से। एज ए इंटरवेंशन कार्डियोलॉजिस्ट हम हमेशा बात करते हैं स्टंट, बाईपास, हार्ट फेलियर, लेकिन आज हम बात करेंगे जन्मजात विकृति कंजेनाइटल हार्ट डिसऑर्डर, जिसके अंदर आज हम बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट कंजेनाइटल हार्ट डिजीज़, जिसको हम कहते हैं एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट, जो हार्ट के दाएं एट्रिया और बाएं एट्रिया के बीच में जो परत होती है उसके अंदर छेद को होना कहा जाता है। ये 80% जो बच्चे पैदा होते हैं उनके अंदर इसी तरह का डिसऑर्डर मिलता है। और ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ बच्चों में मिलता है, ये एडल्ट तक कई बार पता नहीं लगता और कई बार एडल्ट पेशेंट हमारे पास आते हैं, उनको कभी कोई परेशानी नहीं होती है, लेकिन जब हम उनका ECG Echo करते हैं, क्योंकि उनको थकान, सांस फूलना, धड़कन होना होती है, तब हम उनको डायग्नोस करते हैं कि इनको आपको एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट है और हम उसको फिर आगे इलाज की सलाह देते हैं। तो इसके मेन सिम्टम्स क्या हैं? सांस फूलना, थकान, धड़कन होना। और अगर हम इलाज की बात करें, बहुत सिंपल है, ये सर्जरी द्वारा और परक्यूटेनियस क्लोजर द्वारा। परक्यूटेनियस क्लोजर में हम पाँव के रास्ते जाते हैं और छेद को हम डिस्क के द्वारा बंद कर देते हैं, और जिनमें ये संभव नहीं हो पाता उनमें हम हार्ट सर्जरी का ऑप्शन देते हैं। और हार्ट सर्जरी भी ऐसा नहीं है कि मिड स्टर्नम को क्लोज करते हैं उसके द्वारा हम करते हैं, नहीं, आजकल छोटे चीरे से भी ASD क्लोजर का इलाज होता है और ये काफ़ी सरल है। और इसके बाद सारे सिम्टम्स ख़त्म हो जाते हैं, लगभग पेशेंट अपनी नॉर्मल लाइफ जीने लग जाता है। और ट्रीटमेंट इस ऑपरेशन के बाद 3 से 4 महीने लेना है, उसके बाद ज़िंदगी भर कोई ट्रीटमेंट नहीं लेना है और पेशेंट अपनी नॉर्मल एक्टिविटी आराम से शुरू कर सकता है। धन्यवाद, थैंक यू।